रखुराज प्रताप सिंग उर्फ राजा भाईया उत्तर प्रदेश के चर्चित नेताओं में से एक हैं ज्यादातर लोग बाहुबली नेता के तौर पर राजा भाईया को पहचानते हैं हाला कि राजा भाईया खुद इस पद से इत्तिफाक नहीं रखते राजा भाईया को लेकर कई किस्से कई कहानिया हैं जो मशूर हैं ऐसे ही एक कहानी हम आपको सुनाएंगे एक बार कुंडा के मरते हुए शक्स ने अपनी आखिरी इक्षा जाहिर की और ये आखिरी इक्षा राजा भाईया से मिलने की थी उस बारे में बात करते हुए राजा भाईया कहते हैं मैं लोगों को प्यार करता हूँ इसलिए मुझे भी लोगों का प्यार मिलता है यही वज़ा है कि मैं कुंदा से कभी चुनाब नहीं हरा एक बार भोला शर्मा नाम का एक व्यक्ती गंभीर बिमारी से पीरित था उस शक्स की हालात इतने खराब थे कि उसके पास अपना इलाज करवाने तक के पैसे नहीं थे राजा भाईया के करीबियों के मुताबिक राजा भाईया को जो ऐसे ही गंभीर बिमारी से जूज रहे इस शक्स की मजबूरी का पता चला उन्होंने ततकाल उसे इलाज के लिए लखनव भेजा इलाज का पूरा खर्च भी उठाया पीरित के परिवार वालों को राजा भाईया ने अपने सरकारी आवास में रुकवाया पीरित का लंबे समय तक PGI में इलाज चला इलाज के बाद भी जब भोला शर्मा के बचने की कोई उमीद नहीं रही उसने परिवार के लोगों से अपनी अंते मिक्षा जाहिर करते हुए कहा कि वो राजा भाईया को देखना चाहता है घरवाले उसे राजा भाईया की कोठी में ले गए राजा भाईया यूथ ब्रिगेट के सदस्य और ततकालीन प्रदान संग के जिलाध्यक्ष पिंटु सिंग इस बारे में बात करते हुए कहते हैं कि राजा भाईया उस बिमार शक्स से मिले राजा भाईया से मिलकर वो शक्स बोला कि मुझे मेरे भगवान के दर्शन हो गए इस मुलाकात के कुछी समय बाद भोला शर्मा की मौत हो गई नेक्स्ट नाइन निउस नेशन की रिपोर्ट